हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका Go4Prep की इस नई क्लास में और आज हम ऑपरेशन ब्लू स्टार के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। दोस्तों, जून उन्नीस सौ चौरासी के पहले सप्ताह में भारतीय सेना ने हरमंदिर साहब स्वर्ण मंदिर के परिसर के भीतर एक अभियान चलाया। यह अभियान उस समय चलाया गया जब सिख चरमपंथी धर्मगुरु जरनैल सिंह भिंडरावाले और उनके सशस्त्र उग्रवादी समूह ने स्वर्ण मंदिर के परिसर पर कब्जा कर लिया था। दोस्तों, भिंडरावाले को स्वर्ण मंदिर से बाहर निकालने और इस पवित्र स्थल की पवित्रता को बचाने के लिए तत्कालीन प्रधानमंत्री श्रीमती इंदिरा गांधी ने ऑपरेशन ब्लू स्टार चलाया था। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि भिंडरावाले पाकिस्तान की आईएसआई द्वारा समर्थित थे और उन्होंने अपनी मांगों को स्पष्ट कर दिया था। वह चाहते थे कि भारत सरकार एक ऐसा प्रस्ताव पारित करे जिससे भारत विभाजित हो जाए और जिससे सिखों के लिए एक नया देश बनाया जाए जिसे खालिस्तान का नाम दिया जाए। दोस्तों, कट्टरपंथी अलगाववादी भिंडरावाले ने 1982 में अपनी मांग के लिए आधार बनाना शुरू कर दिया था और उन्नीस सौ तिरासी के मध्य तक भारत को विभाजित करने की अपनी योजना के लिए समर्थन हासिल करने में वे कामयाब रहे। उनके कार्यों और योजनाओं को कथित तौर पर पाकिस्तान की आईएसआई द्वारा समर्थन दिया गया था, जिसने उन्हें राज्य में उग्रवाद फैलाने में मदद की और उन्हें हथियार और गोला बारूद भी प्रदान किए। उन्नीस सौ तिरासी के मध्य में भिंडरावाले और उनके सशस्त्र उग्रवादी समूह ने स्वर्ण मंदिर में प्रवेश किया और उसे अपने नियंत्रण में ले लिया। उन्होंने लगभग पूरे स्वर्ण मंदिर को अपने नियंत्रण में लिया और सशस्त्र आतंकवादियों से स्वर्ण मंदिर को वापस लेना और इसकी पवित्रता को संरक्षित करना उस समय आसान नहीं था। सिखों के लिए सबसे पवित्र स्थल होने के कारण यह निर्णय लेना और भी कठिन हो गया था। लेकिन लगभग एक साल के परामर्श और बातचीत की कोशिश के बाद तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने फैसला किया कि अब उनके पास केवल और केवल एक विकल्प मौजूद है, वह है सैन्य अभियान। उन्होंने इसकी इजाज़त दी और इस ऑपरेशन को ऑपरेशन ब्लू स्टार के नाम से जाना गया। दोस्तों, उन्नीस सौ बयासी से वो कोशिश कर रहा था भिंडरावाले। उन्नीस सौ तिरासी में उसने जो है स्वर्ण मंदिर को लगभग लगभग अपने कब्जे में ले लिया। एक साल तक बातचीत होती रही परंतु कोई विकल्प नहीं निकला, तो उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी ने ऑपरेशन ब्लू स्टार की इजाज़त दी थी। जून उन्नीस सौ चौरासी को देर रात भारतीय सेना ने ऑपरेशन ब्लू स्टार को अंजाम दिया। पूरे पंजाब में कर्फ्यू लगा दिया गया। किसी को भी राज्य की ओर से आने जाने की अनुमति नहीं थी। संचार के सभी चैनलों को भी अवरुद्ध कर दिया गया। अंततः ब्लू स्टार ऑपरेशन सफल हुआ क्योंकि भिंडरावाले और उनके आतंकवादियों के समूह को मार गिराया गया, परंतु इस ऑपरेशन में बहुत सारे नागरिकों और सेना के जवानों की भी मृत्यु हुई थी। दोस्तों, ऑपरेशन ब्लू स्टार दो तरीके से चलाया गया था। पहला जो केवल और केवल स्वर्ण मंदिर में चला था, जिसका काम था भिंडरावाले और उनके साथियों को मार गिराना, और दूसरा अभियान जो चलाया गया था वो पूरे पंजाब में चलाया गया था। पूरे पंजाब में जो अभियान चलाया गया था उसका कारण यह था कि जितने भी संदिग्ध आतंकवादी थे वो या तो पकड़े जाएं और या फिर मारे जाएं, क्योंकि सारे के सारे जो आतंकवादी थे वो Golden Temple अर्थात स्वर्ण मंदिर में नहीं थे, वो पंजाब में फैले हुए थे, इसलिए दूसरा ऑपरेशन भी चलाया गया था। दोस्तों, स्वर्ण मंदिर को सकुशल बचा लिया गया और फिर से इसे जनता के लिए खोल दिया गया, लेकिन दुनिया भर में सिखों द्वारा इस ऑपरेशन की आलोचना की गई क्योंकि यह उनकी पवित्र पूजा स्थल पर किया गया था। इस ऑपरेशन के दीर्घकालिक परिणाम हुए। इस ऑपरेशन ने भारत को एकजुट किया और पंजाब को उग्रवाद से मुक्त किया, परंतु इस ऑपरेशन के कारण ही कहीं ना कहीं इंदिरा गांधी की मौत भी हुई थी। दोस्तों, ऑपरेशन ब्लू स्टार की खबर आते ही सिखों में बवाल मच गया, सेना की कुछ इकाइयों में बगावत हो गई, श्रीमती इंदिरा गांधी को जान से हाथ धोना पड़ा और उसी साल 31 अक्टूबर को दो सिख अंगरक्षकों ने उन्हें गोली मार दी। इसके बाद पूरे देश भर में गुस्साई भीड़ ने 8000 से ज़्यादा सिखों को मौत के घाट उतार दिया और उनमें से 3000 सिर्फ दिल्ली में मारे गए थे। दोस्तों, हम आशा करते हैं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा और हम I S S S C bank से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस और आंसर्स अपने यूट्यूब चैनल पर अपलोड कर रहे हैं, तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि वो जानकारी आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके। इसके अलावा गवर्नमेंट एवं कॉम्पिटिटिव एग्जाम संबंधित किसी भी मटेरियल के लिए आप हमारी website W W W dot go for prep dot com visit कर सकते हैं। Thanks for watching this video.